जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बेहतरीन तरीके से चल रही होगी। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC GD 2024 के रिजल्ट अपडेट के बारे में और साथ ही साथ इसमें कितने अभ्यर्थियों का टोटल रिजल्ट जारी होना है उसके बारे में बात करेंगे और इसके साथ ही टोटल यहाँ पे कितने बच्चे फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेंगे तो पूरी डिटेल्स में इसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें। कोई भी नई अपडेट आती है आपको तुरंत प्रोवाइड कराया जाएगा इस चैनल के माध्यम से। चलिए आगे बढ़ते हैं, टॉपिक पर आते हैं। सबसे पहले बात करते हैं साथियों, अभी तक आपकी जो वैकेंसी थी वो थी छब्बीस हज़ार प्लस वैकेंसी, और लेकिन अब जो छियालीस हज़ार प्लस वैकेंसी यहाँ पे हुई है तो इस वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपकी जो रिजल्ट बनेगा, इस जो कि ये वैकेंसी यहाँ पे बढ़ी है इसके अकॉर्डिंग आपकी रिजल्ट बनेगी, यानी कि छियालीस हज़ार बच्चे यहाँ पे जो कैंडिडेट है टोटल, यानी कि छियालीस हज़ार जितनी वैकेंसी है इस, इसके आठ गुना बच्चों को यहाँ पे क्वालिफाई किया जाएगा फिजिकल के लिए। यानी कि एसएससी ने सबसे पहले ही कहा था जो कि नोटिफिकेशन में कि जितनी भी वैकेंसी रहेगी उसके आठ गुना बच्चों को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा। तो यहाँ पे आप सबके लिए बहुत ही बेहतरीन मौका है, जिनका भी एक दो मार्क्स कम रह गया होगा उनके लिए बहुत ही गोल्डन चांस है यहाँ पे, और आप सभी अपने फिजिकल की तैयारी करते रहिए, वही आपके लिए सबसे बेस्ट है। अब बात कर लेते हैं आपके रिजल्ट के बारे में। रिजल्ट के लिए आप सभी देखें कि आपका रिजल्ट डिले इसीलिए हो रहा था क्योंकि आपकी वैकेंसी इंक्रीज़ होने वाली थी, जिसके लिए हमने आपको सबसे पहले इन्फॉर्म भी किया था। तो अब आपकी वैकेंसी इंक्रीज़ हो गई है। अब आपके रिजल्ट को लेकर थोड़ा भी डिले अब होने नहीं वाला है, क्योंकि नोटिस के द्वारा अब एस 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 सी ने डिक्लेयर कर दिया है रिजल्ट आपका जो है कि, और एसएससी की तरफ से आपका रिजल्ट की जो घोषणा है वो कभी भी की जा सकती है। वैकेंसी आपकी इंक्रीज़ हो गई है, यानी कि एसएससी अब पूरी तरीके से काम पे लग गई है। आपके रिजल्ट की बात करें तो आपका रिजल्ट आने वाले 19 तारीख से पहले ज़रूर आपको कभी ना कभी जो किसी भी टाइम आपको देखने को मिल जाएगा 19 तारीख से पहले पहले, क्योंकि 19 तारीख को जो है कि फिजिकल की बिड ओपनिंग डेट है, उससे पहले पहले आपको जो है कि आपका रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा। और आपकी जो रिजल्ट की लिस्ट आएगी उसमें आठ गुना बच्चे यानी कि forty six thousand into eight, छियालीस हज़ार छः सौ सत्रह गुने आठ करेंगे आप तो लगभग यहाँ पे तीन लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ छत्तीस कैंडिडेट को यहाँ पे क्वालिफाई किया जाएगा। यानी कि आपकी जो रिजल्ट की लिस्ट आएगी टोटल यहाँ पे तीन लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ छत्तीस कैंडिडेट रहेंगे, जिसमें से कि आपको फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद जो है कि फिजिकल कराने के बाद उसके बाद जो है कि आपकी मेडिकल की लिस्ट निकाली जाएगी और इसी तरह से आपकी प्रक्रिया चलेगी। तो इन्फॉर्मेशन आप सभी को क्लियर हो गई होगी। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ताकि कोई भी नई अपडेट आती है तो आपको तुरंत इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराया जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में बेहतरीन जानकारी के साथ। जय हिंद।